नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant को ईडी ने भेजा दूसरा समन, 17 नवंबर को होंगे पेश। प्रवर्तन निदेशालय ने अवैध खनन मामले में पूछताछ के लिए Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को एक बार फिर समन भेजा है। इस बार 17 नवंबर 2022 को Ranchi के ईडी ऑफिस में पेश होने को कहा गया है। बता दें कि इससे पूर्व ईडी ने सीएम को समन भेजकर 3 नवंबर 2022 को पेश होने को कहा था, लेकिन सीएम श्री सोरेन ने 15 नवंबर तक अपने व्यस्त कार्यक्रम और विधि विशेषज्ञों से राय लेने का हवाला देते हुए तीन हफ्ते का समय मांगा था। मालूम हो कि इससे पूर्व ईडी ने 3 नवंबर 2022 को दिन के करीब साढ़े ग्यारह बजे Ranchi स्थित ईडी कार्यालय में पूछताछ के लिए बुलाया था। साथ ही इस मामले में ईडी ने डीजीपी को एक पत्र लिखकर सुरक्षा का विशेष प्रबंधन करने का भी अनुरोध किया था। ईडी द्वारा सीएम को पूछताछ के लिए समन जारी करने का कारण उनके विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा द्वारा अवैध खनन में शामिल होने और 42 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति अर्जित करने के अलावा अन्य कई मामले हैं। राजधानी समेत Jharkhand में आज से बादल छट जाएंगे। मौसम के साफ होते ही राज्य के अधिकांश हिस्सों में ठंड बढ़ेगी। राज्य के लगभग सभी हिस्सों के तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट होने का पूर्वानुमान जताया गया है। इससे अब लोगों को ठंड का एहसास ज़्यादा होगा। राज्य के अंदर पिछले 24 घंटे के दौरान खूंटी का न्यूनतम तापमान सबसे कम 13.8 डिग्री और सबसे ज़्यादा अधिकतम तापमान डाल्टनगंज का 32.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान 13 और अधिकतम तापमान 30 डिग्री रहने की संभावना व्यक्त की गई है। बादल छटने से राजधानी Ranchi के तापमान में भी कमी आई है। महेंद्र सिंह धोनी Jharkhand के सबसे बड़े करदाता, मेधावी छात्रों के लिए कुछ करे माही। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी फिर सुर्खियों में हैं। एक बार फिर उनका नाम Jharkhand के सबसे बड़े करदाता के रूप में शुमार हुआ है। बता दें, इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने के बावजूद उनकी आमदनी में इजाफा हुआ है। उन्होंने चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में सत्रह करोड़ रुपए एडवांस टैक्स के रूप में जमा किया है। पिछले साल उन्होंने एडवांस टैक्स के रूप में तेरह करोड़ रुपए जमा किए थे, जो पिछले साल के मुकाबले चार करोड़ रुपया ज़्यादा है। बता दें, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने महेंद्र सिंह धोनी से अपील की है कि उन्हें वेलफेयर का भी काम करना चाहिए। उन्हें Jharkhand के गरीब लोगों के बीच अपनी बढ़ी हुई आमदनी में से भी कुछ खर्च करना चाहिए। मेधावी छात्रों के लिए एक स्कॉलरशिप की स्थापना करनी चाहिए। वित्त मंत्री ने कहा है कि Ranchi के प्रतिष्ठित बीआईटी के कई ऐसे गरीब छात्र हैं, बच्चे हैं जो फीस नहीं भर पाते, पढ़ाई भी नहीं कर पाते हैं। महेंद्र सिंह धोनी को चाहिए कि वह ऐसे गरीब होनहार छात्रों को खोजे और उनका भविष्य संवारने में आर्थिक रूप से मदद करे।
भारतीय महिला सीनियर हॉकी टीम में Jharkhand की चार खिलाड़ियों का चयन। Jharkhand की चार खिलाड़ियों ने भारतीय महिला हॉकी सीनियर टीम में अपनी जगह बनाई है। भारतीय महिला हॉकी टीम के लिए Jharkhand की चार खिलाड़ी निक्की प्रधान, सलीमा टेटे, संगीता कुमारी और ब्यूटी डुगडुग का चयन किया गया। इसमें ब्यूटी डुगडुग का चयन पहली बार भारतीय महिला हॉकी सीनियर टीम के लिए किया गया है। हॉकी इंडिया ने बुधवार को स्पेन के वलेंसिया में 11 से 17 दिसंबर के बीच होने वाले एफआईएच महिला राष्ट्र कप के लिए 20 सदस्यीय भारतीय सीनियर महिला हॉकी टीम की घोषणा की है। सहिया ने बकाया भुगतान को लेकर धरना पर बैठी। बकाया भुगतान समेत अन्य मांगों को लेकर बुधवार को निरसा प्रखंड समेत अन्य जगहों की सहिया सिविल सर्जन कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन किया। इन दौरान सहियाओं ने कहा है कि लंबे समय से प्रोत्साहन राशि अब तक सिविल सर्जन कार्यालय की ओर से निर्गत नहीं किया गया है। बार बार स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी भुगतान करने का केवल आश्वासन दे रहे हैं। किसी का दो वर्षों तो किसी का तीन वर्षों से प्रोत्साहन राशि का भुगतान नहीं हुआ है। दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ में भी बकाया भुगतान नहीं हो पाया। इसके अलावा सहिया को प्रति महीना चौबीस हज़ार रुपये मानदेय देने की मांग की गई। निरसा के पूर्व विधायक अरूप चटर्जी ने सिविल सर्जन को बकाया भुगतान समेत अन्य मांगों को जल्द भुगतान करने की मांग की है। Jharkhand में 15 नवंबर से पहले हो सकती है चुनाव की घोषणा। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव की घोषणा 15 नवंबर से पहले हो सकती है। राज्य निर्वाचन आयोग इसकी तैयारी कर रहा है। राज्यपाल रमेश बैस की स्वीकृति के बाद चुनाव की घोषणा की जाएगी। सभी उनचास नगर निकायों के लिए एक ही चरण में चुनाव अगले माह होगा। साथ ही इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मतदान कराया जाएगा। इसी साल पंचायत चुनाव में मतदान बैलेट पेपर से हुआ था। ओबीसी के लिए आरक्षण पदों को ओपन सीट मानते हुए निकाय चुनाव कराया जाना है। जिला स्तर पर वार्ड परिषदों का आरक्षण तय किया जा रहा है। आयोग द्वारा एक से दो दिनों में अन्य पदों के लिए आरक्षण तय कर दिए जाएंगे। जिलों में मतदाता सूची के विखंडन तथा मतदान केंद्रों के सत्यापन का कार्य लगभग पूरा हो चुका है। सभी सीटों के लिए निकाय चुनाव गैर दलीय होगा। Jharkhand का नया डीजीपी के लिए यूपीएससी को सात आईपीएस का पैनल भेजेगी सरकार। Jharkhand के नए डीजीपी के लिए इसी माह राज्य सरकार सात आईपीएस का पैनल भेजेगी। इसकी प्रतिक्रिया तेज है। गत चार नवंबर को ही राज्य सरकार ने चयनित नामों पर अपनी मौखिक सहमति दे दी है। अब इन अधिकारियों के 10 वर्षों के वार्षिक गोपनीय रिपोर्ट दुरुस्त करने की कवायद तेज हो गई है। अब बहुत जल्द ही एसीआर व बायोडाटा पर राज्य सरकार के स्तर पर पैनल की समीक्षा होगी और सभी अधिकारियों के नाम यूपीएससी को भेज दिए जाएंगे।
रघुवर दास ने कहा, Hemant सरकार से जनता है परेशान। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने Hemant सरकार पर बड़ा प्रहार किया है। कहा है कि अधर्मी के हाथ राज होने से जनता परेशान है। प्रदेश के चारों ओर भ्रष्टाचार का बोलबाला है। कर्मचारी और अधिकारी बेलगाम हैं। प्रदेश की जनता धर्म और कर्म करने वाले भाजपा सरकार को चाहती है। वर्तमान सरकार के राज में शासन नाम की कोई चीज़ ही नहीं रह गई। जनता का काम करने की बजाय खुद को बचाने में लगी है। बता दें, Ranchi के बुड्डू प्रखंड स्थित तुजू गांव में चार दिवसीय अखंड महायज्ञ एवं समाज सेवी नेपाल दास द्वारा निजी फंड से गांव के प्रवेश द्वारा एवं सड़क निर्माण का उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए पूर्व सीएम रघुवर दास ने कहा है कि Jharkhand प्रदेश खनिज संपदा का सबसे धनी प्रदेश है। मेरे शासनकाल में सभी वर्गों के साथ न्याय, विकास, शांति, सद्भावना और युवाओं को रोजगार का अवसर मिला है। Jharkhand के 30 लाख सूखा प्रभावित किसानों को मिलेंगे पैंतीस सौ रुपये। Jharkhand सरकार की ओर से राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित किया गया है। यहाँ राज्य सरकार अपने स्तर से सूखा राहत योजना चलाएगी। इसके तहत सूखा प्रभावित किसानों को पैंतीस सौ रुपये अग्रिम सहायता के रूप में दिया जाएगा। गृह कार्य एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने अधिसूचना जारी कर दिया है। राज्य में ड्राउट मैनुअल 2016 के तहत निहित प्रावधानों के आधार पर 226 प्रखंडों को सूखा घोषित किया गया है। इसके लिए विभाग ने अधिकारियों से जमीनी सच्चाई पता कराया है। 30 से 50 फीसदी तक फसल नुकसान को भी आधार बनाया गया है। Jharkhand सरकार शुरू करेगी गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना। 15 नवंबर 2022 को हमारा Jharkhand 22 साल का होने जा रहा है। इस दिन सरकार कई योजनाएं की सौगात दे रही है। जानकारों की माने तो इस दिन सरकार गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना भी शुरू करने जा रही है। इस योजना के माध्यम से छात्रों को शिक्षा प्राप्त करने के लिए ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा, जिसके तहत लाभुकों को बैंकों के ब्याज की रकम अदा नहीं करनी होगी। आपको बता दें कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए 26 करोड़ 13 लाख रुपए शिक्षा के लिए प्रावधान किए गए हैं। Jharkhand में शराब से अक्टूबर तक 1050 करोड़ मिले। सरकार के व्यापार की मौजूदा व्यवस्था से Jharkhand को मुनाफा होता नहीं दिख रहा है। इससे लगातार आर्थिक नुकसान ही हो रहा है। जानकारी के अनुसार वित्तीय वर्ष के छह माह बाद तक शराब की बिक्री के लिए निर्धारित लक्ष्य का आधा राजस्व भी सरकारी खजाने में नहीं आया है। 31 अक्टूबर तक 1050 करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं। वहीं वित्त विभाग ने वर्ष 2022-23 के लिए शराब से मिलने वाले राजस्व का लक्ष्य 2500 करोड़ रुपए निर्धारित किया है। उत्पाद विभाग ने अक्टूबर तक शराब की बिक्री से 1300 करोड़ रुपए की राजस्व वसूली का लक्ष्य तय किया था। केवल अक्टूबर में दुकानों से शराब की खुदरा बिक्री का लक्ष्य 440 करोड़ रुपए निर्धारित था, लेकिन इस महीने राज्य में 310 करोड़ रुपए ही शराब बेची गई है।
शराब से मिलने वाले राजस्व की स्थिति में ग्यारह जिले पीछे। ग्यारह जिलों में शराब से मिलने वाले राजस्व की स्थिति खराब है। रामगढ़, धनबाद, गढ़वा, लोहरदगा, सिमडेगा, पलामू, जामताड़ा, पाकुड़, गिरिडीह, सरायकेला, खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम में शराब की बिक्री लक्ष्य से लगभग छत्तीस प्रतिशत कम दर्ज की गई। इससे राज्य को राजस्व की हानि उठानी पड़ रही है। खुदरा शराब दुकानों की बिक्री संतोषजनक नहीं होने से उक्त ग्यारह जिलों के उत्पाद आयुक्तों से विभाग ने स्पष्टीकरण भी मांगा है। विभाग ने नवंबर में शराब बेचकर 470 करोड़ रुपए राजस्व अर्जित करने का लक्ष्य रखा है। Jharkhand के कल्याण हॉस्टल में कुक और नाइट गार्ड की जल्द होगी बहाली। dumka के मसलिया रानीश्वर मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का शिलान्यास कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार ने कल्याण छात्रावासों का कायाकल्प किया है। पहले कभी जिन छात्रावासों का रंग रोगन नहीं हुआ करता था, आज वे सभी छात्रावास बिजली की रोशनी की तरह चमक रहे हैं। आज छात्रों के लिए परेशानी यह है कि वे खाना बनाएं कि पढ़ाई करें। उनकी सरकार हर छात्रावास के लिए रसोईया व रात्रि प्रहरी बहाल करने जा रही है। भोजन का भी इंतजाम सरकार ही करेगी ताकि छात्र छात्राओं को घर से चावल और खाने का अन्य सामान न लेकर आना पड़े। चतरा में पुलिस पर हमला मामले में उनचास गिरफ्तार, 200 पर एफआईआर। चतरा में पुलिस अधिकारियों पर हुए हमले के बाद एसपी राकेश रंजन घायल जवानों को देखने सदर अस्पताल पहुंचे। मौके पर उन्होंने कहा है कि मंगलवार को एक सड़क दुर्घटना हुई थी, जिसमें ड्यूटी निभा रहे एक पुलिस पदाधिकारी पर हमला किया गया। पुलिस फोर्स पर पथराव भी किया गया। घटना में शामिल लोगों को चिन्हित किया गया है। घटना में शामिल नब्बे लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया है। वहीं 200 अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। वहीं उनचास लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। अन्य की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। मंत्री सत्यानंद पर पचास हजार का जुर्माना। Jharkhand हाई कोर्ट ने सत्यानंद भोक्ता पर पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। जस्टिस गौतम चौधरी की अदालत ने बीज एवं उपकरण खरीद घोटाले की निष्पक्ष जांच की मांग वाली याचिका को खारिज करते हुए उक्त जुर्माना लगाया। राशि झालसा में जमा करने का निर्देश दिया है। अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि इस तरह की याचिका एसीबी को दाखिल करनी चाहिए। प्रार्थी को ऐसा करने का अधिकार नहीं है। उन्होंने याचिका दाखिल कर कोर्ट का समय बर्बाद किया गया है, इसलिए उन पर पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया जाता है। अस्पतालों में उन्नीस सौ पदों पर शीघ्र नियुक्ति, मंत्री बन्ना गुप्ता। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि सरकारी अस्पतालों में मानव संसाधन की कमी को दूर करने के लिए Jharkhand सरकार द्वारा उन्नीस सौ नए पदों के लिए तीन चार दिनों में बहाली निकाली जाएगी। पहली बार अस्पतालों में हॉस्पिटल मैनेजमेंट एवं अन्य पदों पर नियुक्ति होगी। वहीं वैसे पद सरेंडर होंगे जो अब अप्रासंगिक हो चुके हैं। नियुक्ति में बीएसएफ, अर्धसैनिक एवं सेना के सेवानिवृत्त जवानों एवं कर्मियों को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके लिए सभी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है।
Ranchi में पूरे परिवार ने खाया जहर। Ranchi जिला के ठाकुरगांवा थाना क्षेत्र के गुरुगाई इलाके में रहने वाले रोहित साहू और उनके छह साल के बेटे अंकित साहू के बुधवार को इलाज के क्रम में Ranchi रिम्स में मौत हो गई। दोनों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। वहीं रोहित की पत्नी निर्मला देवी आठ वर्षीय बेटी अर्पणा कुमारी की स्थिति गंभीर बनी हुई है। मां बेटी का इलाज Ranchi रिम्स में चल रहा है। बुढ़मू पुलिस का कहना है कि इस मामले में किसी का बयान नहीं लिया जा सका है। पुलिस निर्मला देवी के होश में आने का इंतजार कर रही है। शुरुआती जांच में पता चला है कि पूरे परिवार के लोगों ने जहर खा लिया था। इस वजह से पिता और बेटे की मौत हुई है। दोनों का पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद यह स्पष्ट हो जाएगा कि उनकी मौत कैसे हुई है। विशेष सत्र को लेकर भाजपा विधायक दल की बैठक आज। Jharkhand विधानसभा के एक दिवसीय विशेष सत्र के लिए भाजपा विधायक दल की बैठक गुरुवार को होगी। बैठक प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और नेता विधायक दल बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में होगी। जानकारी के मुताबिक बैठक के दौरान विधानसभा में उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीयता की पहचान नीति व ओबीसी आरक्षण बढ़ाने के लिए राज्य सरकार के विधेयक को लेकर रणनीति बनाई जाएगी। सदन के अंदर भाजपा दोनों मामलों में क्या पक्ष रखेगी, इसका फैसला विधायक दल की बैठक में लिया जाएगा। बैठक प्रदेश कार्यालय में आयोजित की गई है। सरना धर्म कोड मांगने के लिए प्रतिनिधिमंडल दिल्ली रवाना। राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान और उसके अनुषंगी संगठनों के तत्वाधान में 11 व 12 नवंबर को दिल्ली के संविधान भवन में सरना धर्म अधिवेशन और जंतर मंतर के पास महाधरना दिया जाएगा। इस आंदोलन में शामिल होने के लिए खूंटी का एक प्रतिनिधिमंडल बुधवार को दिल्ली के लिए रवाना हुआ। इस कार्यक्रम में दिल्ली के संविधान क्लब में 11 नवंबर को देश के विभिन्न राज्यों के प्रतिनिधियों का अधिवेशन और 12 नवंबर को जंतर मंतर पर सत्याग्रह सह धरना प्रदर्शन कर राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, जनजातीय मामले के मंत्री, जनगणना महारजिस्ट्रार आदि को सरना धर्म कोड संबंधी ज्ञापन सौंपा जाएगा। सत्रह नवंबर को विधायकों के आवास का घेराव करेंगे वित्त रहित शिक्षक। Jharkhand के वित्त रहित शिक्षक सत्रह नवंबर को विधायकों के आवास का घेराव करेंगे। इससे पूर्व यह कार्यक्रम ग्यारह नवंबर को होना था, लेकिन Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र होने की वजह से वित्त रहित शिक्षक संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने बुधवार को बैठक कर इसमें बदलाव का निर्णय लिया है। बैठक में उनतीस नवंबर को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास का घेराव करने और 20 दिसंबर को मुख्यमंत्री का आवास घेराव करने का निर्णय लिया गया। इसके अलावा विभिन्न मांगों से संबंधित ज्ञापन मोर्चा ने राज्यपाल, मुख्यमंत्री, शिक्षा सचिव और माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को दिया। धन्यवाद।